ये एक पिता और उसके बेटे की कहानी है, राइट? पिता और उसके बेटे की कहानी है। तो होता क्या है दोस्तों कि एक बार एक पिता अपने बेटे के साथ में अपने गार्डन में बैठा हुआ था, बगीचे में बैठा हुआ था। तो वो संडे का दिन था, तो वो वहां पर एक तरीके से जो पिकनिक थी वो वहां पर मना रहे थे। तो वो खा पी रहे थे, लेकिन जो बेटा होता है उस दिन वो उदास होता है। तो जब वो बेटा उदास होता है, वो खेल कूद नहीं रहा होता है, तो वो पिता उससे पूछता है कि क्या हुआ, तुम उदास क्यों हो? तो वो कहता है कि आपकी लाइफ बहुत अच्छी है, मेरी जो स्कूल लाइफ है वो बहुत ही बेकार है, क्योंकि स्कूल में सुबह टीचर्स आते हैं, वो बहुत ही बोरिंग लेक्चर्स वगैरह जो है वो देते हैं, और साथ में फ्रेंड्स के साथ भी इतनी नहीं बनती है, तो ऐसे में जो है वो मजा नहीं आ रहा है। तो मैं ये जो लाइफ है ना, मैं इससे पक चुका हूँ। मैं अपनी लाइफ में कुछ जो एक्साइटमेंट है वो चाहता हूँ मैं, कि लाइफ में जो कुछ एक्साइटमेंट है वो आ सके, कि किस तरीके से जो काम है वो कर सके। तो जो उसके जो पिता होते हैं वो मुस्कुरा देते हैं, वो कहते हैं कि ऐसे करना, कल जब तुम्हारा स्कूल जब फिनिश हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, जब दोपहर को तुम्हारा स्कूल एक या दो बजे जब फिनिश होता है, तो तुम मेरे रेस्टोरेंट में आ जाना। उसके पिता एक रेस्टोरेंट में काम कर रहे होते हैं, वो कुक कुक होते हैं, वो एक इटालियन रेस्टोरेंट होता है, तो वो कुक होते हैं, वहां पर खाना बनाते होते हैं। तो वो कहता है कि जब तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा तो तुम मेरे पास रेस्टोरेंट में आ जाना, तुम्हारे स्कूल के पास में ही है, घर के रास्ते में ही पड़ता है। वो कहता है कि ठीक है। अगले दिन जब उस बच्चे का जो स्कूल है वो खत्म हो जाता है, दो बजे के करीब जब स्कूल उसका खत्म हो जाता है, तो वो साथ में जो उसके पिता का जो रेस्टोरेंट होता है तो वो वहां पर जाता है। वहां पर उसको वेटर मिलता है, तो वो बोलता है कि मेरे को पिताजी से मिलना है, अपने पिताजी से उसका उनका नाम बताता है। वो कहते कि हाँ बिल्कुल, वो तुम्हारा अंदर इंतजार कर रहे हैं, तो तुम किचन में चले जाओ। तो जब वो किचन में जाता है तो देखता है कि उसके पिता वहां पर खड़े होते हैं, उसका इंतजार कर रहे होते हैं, और वो बहुत खुश होते हैं और उसको अंदर बुला लेते हैं कि अंदर आ जाओ। तो जब वो अंदर जाता है लड़का, तो उसके पिता उसको दिखाते हैं कि उसके पिता ने जो गैस होता है, जो चूल्हा होता है, तो तीन चूल्हों के ऊपर तीन उन्होंने जो बाउल होते थे वो रखे हुए होते हैं, यानी कि पानी गर्म करने के लिए अलग अलग जो उन्होंने जो बर्तन है वो रखे हुए थे। तीनों में जो पानी था वो उबल रहा था, लेकिन उसमें एक चीज जो थी वो डिफरेंट थी कि जो तीनों गैसेस पर लगातार वो चल रही थी, तीनों गैसेस में जो पानी उबल रहा था, तो <clears throat> एक के बर्तन में गाजर रखी हुई थी, कैरेट जिसे बोलते हैं गाजर, वो रखी हुई थी। दूसरे में अंडे रखे हुए थे और तीसरे में उसके पिता ने उसके सामने कॉफ़ी बीन्स जो होती हैं, जो कॉफ़ी बीन्स होती है, वो डाल दी थी। तो अब वो <clears throat> जो बातचीत है वो करने लग जाते हैं, दस मिनट तक वो बातचीत करते हैं। दस मिनट बाद, दस मिनट बाद तीनों गैस को वो वहाँ पर बंद कर देते हैं और फिर अपने बेटे को बुलाते हैं। तो जब वो तीनों गैसेस को बंद कर देते हैं तो उसमें फिर वो अपने बेटे को बताते हैं कि बताओ इनमें क्या क्या है बेसिकली। तो वो पहले को जो देखता है तो वो कहता है कि पिताजी इसमें तो गाजर है, राइट, कैरेट है इसके अंदर। तो जब वो प्लेट के अंदर कैरेट को रखते हैं और वो उसको एक चम्मच के साथ में उसको मैश करते हैं तो वो आसानी से जो मैश है वो हो जाती है वहाँ पर। तो उसके पिता उसको बताते हैं कि गाजर पहले बहुत ज़्यादा सख्त थी, लेकिन बाद में जब वो उबले हुए पानी के अंदर आई, वो थोड़ी देर वहाँ पर रही तो वो नरम हो गई वहाँ पर, राइट। दूसरी चीज, दूसरे बाउल में क्या था, दूसरे बर्तन में अंडे थे, एग्स थे उसमें। तो एग का जो बाहरी जो शेल होता है वो थोड़ा सा सख्त होता है जो, लेकिन अंदर से जो एग होता है वो सभी जानते हैं कि वो किस तरीके से होता है। लेकिन जैसे ही उस अंडे को वहाँ पर पानी के, उबलते पानी के अंदर डाला गया दस मिनट तक, तो जब बाद में उसको तोड़ा गया तो वो अंदर से जो एग होता है वो सख्त हो चुका होता है, वो हार्ड हो चुका होता है, उसने अपना जो नेचर है वो चेंज कर लिया होता है। और तीसरे बर्तन में उन्होंने डाला था कॉफी बीन्स, कॉफी। लेकिन जब वो उसको निकालते हैं तो अंदर से कुछ भी नहीं होता है, लेकिन बल्कि पूरा का पूरा जो बर्तन है उसका ही जो कलर है वो चेंज हो जाता है, जो पानी का जो कलर है वो चेंज हो जाता है, क्योंकि जो कॉफी है वो पूरे तरीके से घुल जाती है। तो उसके पिता कहते हैं कि अगर सिचुएशन हार्ड होती है और तुम नरम पड़ जाते हो तब भी ज़िंदगी नहीं चलती है। अगर सिचुएशन नरम होती है और तुम हार्ड बन जाते हो तब भी ज़िंदगी नहीं चलती है। यानी कि लाइफ में डिफिकल्टीज आती हैं, तुम अपना, तुम्हारे सिचुएशन जो है वो कैसी रहती है, या तुम कॉफी बीन्स की तरह बन जाते हो कि पूरे के पूरी सिचुएशन को ही चेंज कर देते हो। कॉफी ने क्या किया, पूरे के पूरे पानी के कलर को ही वहाँ पर चेंज कर दिया। अब तुम कैसे बनना चाहते हो, उसके पिता उसको बोलते हैं तुम कैसे बनना चाहते हो, तुम इनकी तरह हार्ड या सॉफ्ट बनना चाहते हो, या तुम कॉफी की तरह बनना चाहते हो कि चाहे जैसी भी सिचुएशन आए तुम उस पूरी सिचुएशन को ही वहाँ पर बदल दो। यानी कि सिचुएशन अच्छी चल रही है, सिचुएशन बुरी चल रही है, आदमी का समय अच्छा चल रहा है, आदमी का समय बुरा चल रहा है, लेकिन अगर तुम्हारे मन के अंदर उस सिचुएशन को बदलने का दम है कि हाँ तुम उस पूरी सिचुएशन को ही बदल दो, तो जो तुम्हारी लाइफ है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, अच्छा वक्त सबका आता है, बुरा वक्त सबका आता है। अच्छे वक्त में हम खुश होते हैं, बुरे वक्त में हम रोना शुरू कर देते हैं या उदास हो जाते हैं। लेकिन अगर हम अपने आप को ऐसा बनाएँ कि समय चाहे जैसा भी चल रहा हो, हम पूरे समय को अपने मन के अंदर उसको चेंज करने की अगर क्षमता रखते हैं, तो आपकी जो लाइफ है वो ऑटोमेटिकली चेंज होनी शुरू हो जाएगी, राइट। तो दोस्तों, आशा है कि आपको आज का ये जो सेशन है वो आपको, जो कहानी है वो आपको पसंद आई होगी, बहुत कुछ आपको सीखने के लिए भी मिल रहा होगा, राइट। तो अब समय आ चुका है हमारे आज के सेशन का। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा ये जो आज का सेशन है और देखते हैं कि आज के सेशन से हमें क्या कुछ जो है वो सीखने के लिए मिल सकता है। आइए जानने की कोशिश करते हैं। So welcome to Keva Kaipo Industries ladies and gentleman, और मैं धरिंदर सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज के इस जूम मीटिंग में। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही खास है, बहुत ही जबरदस्त है, क्योंकि बार-बार इस टॉपिक को हमने जो है वो कवर करना है, याद रखना है कि बेसिकली हम यहाँ पर इस सेशन को क्यों आए हैं, हमने Keva kaipo industries को क्यों ज्वाइन किया है और बेसिकली क्या-क्या जो काम है वो हमें यहाँ पर करने चाहिए, किस तरीके से हम इन काम को यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज के सेशन को। लेकिन सेशन करने से पहले मैं सभी का यहाँ पर धन्यवाद करना चाहूँगा, क्योंकि कल हमने बोला था कि सभी एक एक पर्सन को यहाँ पर लेकर आएँगे। और मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि सभी में से कल 300 के करीब लोग थे, 300 लोगों में से लगभग 40-45 ऐसे लोग हैं जो नए लोगों को लेकर आए हैं। यस my dear friend, आज क्योंकि 340 से ऊपर जो लोग हैं वो आज यहाँ पर आए हैं, यानी कि 40 लोगों ने एफर्ट किया है अपने साथ में एक नए पर्सन लाने का। हो सकता है 40 से कम भी किया हो, कोई 2 या 3 पर्सन भी लेकर आया हो, लेकिन अगर एक पर्सन भी आप लेकर आए हैं तो आपने इसका मतलब ये है कि आपने उनको लाने के लिए कुछ जो एफर्ट्स हैं वो आपने किया है। और जिन्होंने एफर्ट्स नहीं किए हैं, मेरा उनसे भी यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज एफर्ट कीजिए, एफर्ट करना शुरू कीजिए। एफर्ट करेंगे तो ही आपको रिजल्ट मिलेगा, राइट। क्योंकि अगर हम एफर्ट नहीं करेंगे तो क्या हमको रिज़ल्ट मिलेगा? नहीं, वो 40 लोगों ने एफर्ट किया है। हम 40 लोग मान के चलते हैं। कल 300 लोग थे, प्रॉपर 300, 301 या 302 के करीब चल रहे थे। आज 340 से ऊपर लोग चल रहे हैं, यानी कि 40 लोगों ने एफर्ट किया है अप्रोक्सीमेटली, कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन जिन्होंने एफर्ट किया है उनकी वजह से आज इस सेशन की जो शोभा है वो वहाँ पर बढ़ रही है। वैसे तो हर रोज होती है क्योंकि आप करते हैं, लेकिन सेशन के अंदर खास क्या रहता है कि आज सेशन के अंदर कुछ लोगों ने, आप लोगों ने अपनी तरफ़ से जो एफर्ट्स हैं वो लगाए हैं, उसकी वजह से जो सेशन है वो और शानदार हो जाता है। देखिए दोस्तों, सेशन जो है वो आपकी वजह से ही चल रहा है। अगर आप ही लोग एफर्ट नहीं करेंगे तो सेशन क्या चलेगा? नो, सेशन आप लोगों की वजह से चलता है क्योंकि आप लोग एफर्ट करते हैं, टीम को लेकर आते हैं, इनवाइट करते हैं और टीम आती भी है। और हमारा जो कर्तव्य होता है कि टीम को कुछ अच्छा बेहतरीन कुछ डिलीवर करना, तो वो भी हम वहाँ पर कर पाते हैं। तो thank you so much ladies and gentleman. साढ़े तीन सौ की संख्या जो हो चुकी है और हम यही चाहते हैं कि ये जो संख्या है ये दिन प्रतिदिन इसी तरीके से आगे बढ़ती जाए। कल फिर कोशिश करेंगे कि एक नए पर्सन को साथ में लेकर आने की, वन न्यू पर्सन। तो मेरे को चैट बॉक्स में सभी पर्सन जो है, सभी लीडर्स जो है वो लिखकर बताएँगे। आज साढ़े तीन सौ आए हैं, जो नए लोग आए हैं, जो कल नहीं आए थे, जो आज आए हैं, तो आज आपसे भी रिक्वेस्ट रहेगा कि कल एक नए पर्सन को लेकर आएँगे, राइट? एक नए पर्सन को लेकर आएँगे, कल एक नए पर्सन को लेकर आएँगे। चैट बॉक्स के अंदर बताएँगे क्या हम कल एक नए पर्सन को लेकर आएँगे। एवरीबॉडी, एवरीबॉडी जल्दी से जल्दी से चैट बॉक्स में, जल्दी से चैट बॉक्स के अंदर बताएँगे क्या कल सभी एक नए पर्सन को लेकर आएँगे। जस्ट वन न्यू पर्सन। ये वादा आपने मेरे साथ नहीं, बेसिकली अपने आप के साथ में करना है कि हाँ यार आज हम एक नए पर्सन को लेकर आए हैं और उसकी जो गारंटी है वो आप लेंगे, उसको चेक आप करेंगे कि भाई साहब आप आए हैं या नहीं आए हैं। होता क्या है कि हम ग्रुप्स के अंदर मैसेज डाल देते हैं कि भाई साहब कल मीटिंग है, कल सुबह वेबिनार है, आ जाना। लोग सीरियस नहीं ले लेते हैं। कॉल करना है, कॉल करके सुबह उनको कॉल कर देना है साढ़े सात बजे, भाई साहब आठ बजे। देखो एक पर्सन को कॉल करना है, राइट, कि सर सुबह साढ़े सात बजे उनको कॉल कीजिए कि आठ बजे सेशन है, उसके अंदर आना है। कौन सी बड़ी बात है? क्या हम एक पर्सन को कॉल कर कर नहीं बता सकते हैं, उसको जगा नहीं सकते हैं कि भाई साहब आ जाना, कुछ सीखने के लिए मिले तो सीख लेना, अरे नहीं तो बैठे रहना भाई साहब, लेकिन आओ आओ तो सही, सीखो तो सही, कुछ करो तो सही। तो दोस्तों ये अगर प्रयास हम करेंगे तो डेफिनेटली आपको ऑटोमेटिकली जो रिज़ल्ट है वो मिलने शुरू हो जाएँगे। अब 360 के करीब जो लोग हैं वो आज यहाँ पर आए हैं, यानी कि 60 लोगों ने एफर्ट जो है वो किया है, राइट। तो दोस्तों बहुत बढ़िया प्रयास है जो आप लोगों की तरफ़ से आया है। 300 लोगों में से 60 लोगों ने एफर्ट किया है। मैं चाहता हूँ कि आज जैसे 360 लोग हैं तो कल 360 के 360 लोग उस एफर्ट्स को करें, उस चीज़ को फॉलो करें। 360 लोग अगर करेंगे तो रिज़ल्ट जो है वो आपको ही देखने को मिलेगा, उसका जो बेनिफिट है वो हम सबको ही मिलेगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा जो सेशन है, only few leaders earning money. ऐसे कुछ लोग होते हैं, कुछ लीडर्स होते हैं जो पैसा कमाते हैं। सभी लोग पैसा कमाते हैं? नो। कुछ लीडर्स ही पैसा क्यों कमा पाते हैं, कारण क्या है इसका? अरे ज्वाइन तो सभी करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग में, बहुत सारे लोग जो है वो ज्वाइन करते हैं, लेकिन सिर्फ़ कुछ लीडर्स जो हैं वो पैसा कमा पाते हैं। We also do same thing what leader do. अरे भाई हम भी तो वही काम करते हैं जो लीडर करते हैं, हम भी तो उसी तरीके से कर, हम भी उतने बजे उठते हैं, हम भी तो प्लान दिखाते हैं, हम भी तो प्रोडक्ट दिखाते हैं, सभी चीजें हम करते हैं जो लीडर भी करते हैं, जो वो करते हैं। Few different things we will discuss. कुछ जो चीजें हैं वो हमें यहाँ पर जो है वो डिस्कस करनी है कि जब वो प्लान दिखाते हैं तो लोग उनको ध्यान से सुनते हैं। लोग लीडर को जब लीडर प्लान दिखाता है ना तो लीडर को लोग ध्यान से सुनते हैं। उतने ध्यान से शायद हमें नहीं सुनते हैं, लेकिन लीडर को वो लोग जो है वो ध्यान से सुनते हैं क्योंकि उनके पास में क्लैरिटी ऑफ वाई है। उनको पता है कि मैंने ये जो काम है ये क्यों करना है। क्लैरिटी ऑफ वाई, हमारे पास वो क्लैरिटी नहीं होती है। To be clear, to be frankly, हमारे पास में वो जो क्लैरिटी होती है वो नहीं, नहीं होती है। How important is why, why क्यों इंपॉर्टेंट है, how important is why, why जो होता है वो क्यों इंपॉर्टेंट होता है, आइए इसको चेक करते हैं। Top leader and brand, top leader and brand के बारे में जो है अगर हम यहाँ पर बात करें तो बेसिकली वो क्या होता है, राइट ब्रदर्स के बारे में सभी जानते हैं। Wright brothers are working on aeroplane, जहाज़ बनाने के ऊपर वो लोग जो थे वो काम कर रहे थे। मैंने पहले भी ये जो स्टोरी है ये सुनाई है। राइट ब्रदर्स जहाज़ बनाने के ऊपर जो थे वो लोग काम कर रहे थे, वो लोग एरोप्लेन बनाना चाहते थे। सैमुअल लैंगले ये एक ऐसा आदमी था कि ये भी सेम प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा था, और इसकी खासियत क्या थी कि इसके पास में एक बहुत बड़ी टीम थी, इस आदमी के पास में पैसा था, सपोर्ट था, हर एक चीज इस आदमी के पास थी। सैमुअल लैंगले के पास में हर एक चीज थी, लेकिन राइट ब्रदर्स ऐसे थे कि जिन्होंने इस काम को यहाँ पर किया।
क्योंकि उनके पास में एक स्ट्रॉन्ग वाई था कि हमको ये काम क्यों करना है। अरे सैमुअल लैंगले के पास में हर एक चीज़ थी, सपोर्ट सिस्टम था, पूरा सिस्टम था उसके पास में, पैसा था, सब कुछ था। राइट ब्रदर्स के पास में ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन जहाज़ सबसे पहले राइट ब्रदर्स ने बनाकर वहाँ पर दिखाया। क्यों? क्योंकि उनके पास में एक स्ट्रॉन्ग वाई था कि हमें ये जो काम है ये क्यों करना है। Why they are working endless nights. उन्होंने अनगिनत रातें इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया। हमें दो महीने काम करना पड़ जाए, हम वैसे ही हार मान जाते हैं। हम वैसे बोल देते हैं नहीं यार ऐसे रिज़ल्ट नहीं मिलता है। हमें दो महीने जागना पड़ जाए, हम दो महीने रात को दस बजे तक काम नहीं कर पाते हैं, रात को दस बजे तक। हम दो महीने लगातार मॉर्निंग का वेबिनार नहीं अटेंड कर पाते हैं जो आधे पौने घंटे का होता है, हम उसको अटेंड नहीं कर पाते हैं दो महीने तक। और उन्होंने उन्होंने अनगिनत रातों तक इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया था। जिस दिन आपके अंदर ये चीज़ आ गई कि यार कुछ भी हो जाए, मेरा टारगेट अचीव जब तक नहीं होगा मैं इस काम को करना नहीं छोड़ूँगा। दोस्तों कामयाबी उसी के बाद खड़ी होती है। हम क्या करते हैं, हम जो टारगेट है वो निश्चित कर लेते हैं कि हाँ इतने समय में हम ये काम करेंगे, अगर हो गए तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, नहीं तो कुछ और कर लेंगे, नहीं तो अपना दुकान चला लेंगे, नहीं तो कुछ और कर लेंगे। यहाँ पर गलती होती है। आपके अंदर डेडिकेशन कितना है उस काम को करने का। हम में और लीडर में यही फ़र्क होता है, नॉर्मल इंसान में और लीडर के अंदर यही फ़र्क होता है कि लीडर के पास में क्लैरिटी ऑफ़ वाई होता है कि उसको ये काम क्यों करना है, चाहे उसके लिए कितना भी जो समय है वो क्यों ना लगे। They are working endless nights on that project, but Samuel don't have a strong why. लेकिन सैमुअल लैंगले के पास में ऐसा कोई भी वाई नहीं था, उसके पास में ऐसा कुछ भी नहीं था। सैमुअल को क्या चाहिए था? नेम एंड फेम। उसको सिर्फ़ नाम और शोहरत चाहिए थे। बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे, सर मेरे को स्टेज पर जाना है, सर मेरे को टूर घूमना है, सर मेरे को ये करना है, मेरे को वो करना है, सर मेरे को वहाँ पर जाना है, वहाँ पर जाना है। अरे वहाँ पर तो जाना है, लेकिन वो करना क्यों है, वो किस लिए करना है? आपने इस काम को चूज़ किया है, वो वाई, स्ट्रॉन्ग वाई जो है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। जिस दिन आपको स्ट्रॉन्ग वाई आपका मिल गया दोस्तों, उसी दिन से आपकी जो ज़िंदगी है वो चेंज होनी शुरू हो जाएगी। Samuel needs name and fame. Samuel Langley को नेम एंड फेम जो है वो उसको चाहिए था, बट राइट ब्रदर्स को प्लेन चाहिए था। वो जहाज़ के ऊपर, उनको तो एक ही चीज़ चाहिए थी, जहाज़। उनको एक ही चीज़ चाहिए थी, जहाज़। उनको एक ही चीज़ चाहिए थी, जहाज़। आपको क्या चाहिए? आपको नाम चाहिए, शोहरत चाहिए, पैसा चाहिए, आपको क्या चीज़ चाहिए? आपने अगर तय कर लिया है कि मेरे को बीएमडब्ल्यू गाड़ी चाहिए, बीएमडब्ल्यू गाड़ी चाहिए। वो बीएमडब्ल्यू गाड़ी के लिए आप क्या एफर्ट्स कर रहे हैं? आपको आपको है कि मेरे को एक बड़ा सा बंगला चाहिए, मेरे को घर चाहिए, शानदार घर चाहिए। उस घर के लिए आप क्या कर रहे हैं? आपको गाड़ी चाहिए, गाड़ी आपको मिल जाएगी। आपके पास में स्ट्रॉन्ग वाई जो है अगर वो मिल जाता है कि मेरे को गाड़ी चाहिए बीएमडब्ल्यू, कि हाँ ऐसे करके 45 लाख की 50 लाख की जो गाड़ी है वो मेरे को चाहिए, उस गाड़ी के लिए आपने क्या एफर्ट्स किए, आपने कितने लोगों से मिले? आपको पता होना चाहिए कि गाड़ी के लिए अगर मेरे को गाड़ी चाहिए एक साल में, दो साल में, तीन साल में अगर मेरे को वो गाड़ी चाहिए तो उस गाड़ी के लिए हर रोज मेरे को कितने लोगों से मिलना पड़ेगा, क्या काम करना पड़ेगा, कितना करना पड़ेगा। गाड़ी मिल जाएगी, गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत ये है कि हमारा जब मन डोलना शुरू हो जाता है, जब गाड़ी के साथ में हम बहुत सारी जो चीजें हैं वो सोचना शुरू कर देते हैं, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, अच्छा चल यार इस तरह से कर लेते हैं। हम भाग रहे होते हैं बीएमडब्ल्यू के बारे में, लेकिन रास्ते में यार क्रेटा मिल जाए चल जाएगा, काम चल जाएगा। यहाँ पर प्रॉब्लम है, that is your problem कि हम लोग थोड़े में संतुष्ट हो जाते हैं। जिसने अपने आप को बहुत थोड़े में संतुष्ट कर लिया उसको बड़ा कभी मिल ही नहीं सकता है, कभी नहीं बड़ा मिल सकता उसको। जिसने अपने आप को बहुत थोड़े में उसने अपने आप को हमने अपने आप को अगर चालीस पचास हजार रुपए पर मंथ में अगर संतुष्ट कर लिया है तो आपको लाखों में कभी मिल ही नहीं पाएगा, ये तय है। अगर आप अपने आप को वहाँ तक लेकर जाना चाहते हैं तो आपको राइट ब्रदर्स की तरह सोचना पड़ेगा। प्लेन, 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 जहाज के बारे में जो है वो आपको बेसिकली सोचना पड़ेगा। सैमुअल के पास में उसके बाद भी इनोवेटिव प्लान थे, बहुत आइडियाज थे उसके पास में। वो चाहता तो उस जहाज को और भी बेहतर कर सकता था, बट he quit. उसने वहाँ पर हार मान ली। वो कहता है कि नहीं, अब मैं इस काम को नहीं करूँगा। सैमुअल के पास में बहुत इनोवेटिव आइडिया थे, उसके पास में टीम थी, उसके पास में पैसा था, वो चाहता तो प्लेन को और शानदार जो था वो बना सकता था, लेकिन उसने क्विट कर दिया। वो चाहता तो उससे बढ़िया और पैसे वो कमा सकता था, नाम उससे बढ़िया और वो बना सकता था, लेकिन उसने क्विट कर दिया। ज्यादातर लोग नेटवर्क मार्केटिंग में जो दूसरे लीडर्स होते हैं उनको देख, उनके लाइफस्टाइल को देखकर, उनकी गाड़ियों को देखकर, उनके घर को देखकर वो नेटवर्क मार्केटिंग को ज्वाइन करते हैं। लेकिन हम उस लीडर के स्ट्रॉन्ग वाई को नहीं देखते हैं कि लीडर ने ये काम जो है वो क्यों किया, कैसे किया। आपको लीडर की प्रॉब्लम नहीं पता है, आपको ये नहीं पता है उसने संघर्ष कितना किया है। आपको लीडर की गाड़ी दिखाई दे रही है, लीडर का घर दिखाई दे रहा है, लेकिन लीडर का संघर्ष आपको दिखाई नहीं देता है कि लीडर अगर यहाँ तक पहुँचा है तो वो क्यों पहुँचा है। अगर लीडर ऐसा कर दे, अरे ऐसे थोड़ी होता है भाई साहब, ये तो किस्मत होती है, किस्मत होती है, किस्मत होती है। तो my dear friend, उसने अपनी ऐसी किस्मत में ऐसा क्या लिखा जो आप नहीं लिख सकते हैं?
लीडर की किस्मत में मेहनत लिखी थी, उसने मेहनत की। नॉर्मल लोग मेहनत नहीं करते हैं। लीडर की किस्मत में लिखा था कि तुमने रात को, अनगिनत रातों तक तुमने जागना है। हम लोगों की किस्मत में ये नहीं लिखा था, हम लोग नहीं जा सकते हैं। जब तक हम लोग जागते नहीं हैं, हम लोग मेहनत नहीं करते हैं, हमको ये लगता है कि लीडर को सब फ्री फंड में आ गया है। No my dear friend, leader की मेहनत देखिए, वो पाँच साल से, सात साल से, दस साल से लगा हुआ है, हम पाँच महीने काम नहीं कर पाते हैं। Problem, that is the problem. हम पाँच महीने, दस महीने, साल, दो साल तक हम लगातार काम नहीं कर पाते हैं और हम चाहते हैं कि पैसा हमें लीडर के बराबर आ जाए। क्या ये पॉसिबल है? नेवर, नेवर। ये कभी भी नहीं हो पाएगा। ये कभी ऐसा कभी होता ही नहीं है। जो मेहनत करता है उसको रिजल्ट हमेशा मिलता ही मिलता है। आप साल में, दो साल में भी, क्योंकि आजकल तो टेक्नोलॉजी इतनी बढ़िया शानदार हो चुकी है, इतना अच्छा सपोर्ट हो चुका है, लीडर सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन आज अगर हम अपने लीडर को देखेंगे कि सर लीडर के पास तो पैसा आ रहा है, लीडर तो कुछ करते नहीं है, अरे जी लीडर कुछ भी नहीं करता है, वो तो मीटिंग में आते हैं, आके देखते हैं, चले जाते हैं। अरे लीडर ने जब शुरू किया था तब पूछो लीडर ने कहां कहां पर धक्के खाए थे, लीडर ने कैसे मिले थे, लीडर ने कैसे काम किया था। वो पहले साइकिल पर, स्कूटी पर पैदल काम कर रहे थे, बारिश में, धूप में, सब में काम कर रहे थे। आज अगर लीडर के पास में गाड़ी है तो क्या वो डिजर्व नहीं करते हैं गाड़ी लेना? हंड्रेड परसेंट डिजर्व करता है वो गाड़ी लेना। और हम कहते हैं हमें हमारी शुरुआत ही गाड़ी से हो जाए, हमें लीडर ही साथ में लेकर चले। My dear friend, शुरुआत आपकी जितनी सख्त होगी, बाद में उतना अच्छा जो रिजल्ट है आपको मिलेगा। लेकिन स्ट्रॉन्ग वाई जो है वो आपका होना चाहिए। लीडर के लाइफस्टाइल से मत चुनिए, ये देखिए कि लीडर ने ये क्यों किया है। क्या आपके पास में ऐसा कोई कारण है करने का कि आप इस काम को यहाँ पर कर पाए? तो उस चीज को जो है वो आप चुनिए। We assume their dreams, हम उनके सपनों को अपना सपना मानना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब प्रॉब्लम्स की बारी आती है हम क्विट कर देते हैं। अरे उनकी प्रॉब्लम जैसी थी उनको भी तो अपना मानिए ना। जब उनके सपनों, अरे वो बीएमडब्ल्यू लीडर ने, वो लीडर का सपना है बीएमडब्ल्यू, आपका सपना ऑडी हो सकता है, जैगुआर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लीडर ने बीएमडब्ल्यू लिया, मैं भी बीएमडब्ल्यू लूँगा, यानी कि उनके सपने को अपना सपना मान रहे हैं। लेकिन जब लीडर की प्रॉब्लम देखते हैं कि लीडर के इतने प्रॉब्लम फेसेस की हैं, तो तब हम क्या लीडर की प्रॉब्लम लेना चाहेंगे? नो, हम क्विट कर जाएँगे। अरे सर नहीं, इतना काम कौन करता है, अरे सर दस लोगों को कॉल कौन करेगा, अरे सर दस लोगों को कौन मिलेगा, सर ऐसे तो सर घर नहीं चलता है, सर मैं तो सर घर चला रहा हूँ, सर मैं अकेला बंदा हूँ। ऐसे ऐसे रोने रोएँगे, ऐसे ऐसे चीजें बात करेंगे कि आदमी बोलता है कि यार इससे दुखी बंदा इस दुनिया में कोई नहीं है।
My dear friend, एक चीज का ध्यान रखिएगा, इस दुनिया में दुखी से दुखी आदमी पड़े हैं। आपको डिसाइड करना है कि भाई साहब आपको अपनी जिंदगी चेंज करनी है या नहीं करनी है। आपको अपनी जिंदगी चेंज करनी है तो काम करना पड़ेगा, जिंदगी नहीं चेंज करनी है तो जो काम पहले कर रहे थे, जैसे पहले जिंदगी निकल रही थी वो जिंदगी आपकी वैसे भी निकलती रहेगी। If we know why we do this, then अगर हमें पता है कि वाई, तो हम इस काम को जो है वो कर सकते हैं। People know what they are doing but they don't know why they are doing this. लोगों को पता है कि वो ये काम कर रहे हैं, कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन लोगों को ये नहीं पता है कि वो इस काम को क्यों कर रहे हैं। आप जॉब कर रहे हो, आप बिजनेस कर रहे हो, आपको पता है कि आप जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, लेकिन क्यों कर रहे हो भाई साहब? सर जी वो घर का गुजारा चलाना है। गुजारा, अरे जिंदगी गुजर जाएगी ऐसे करते करते, गुजारा चलाने में जिंदगी लोगों की गुजर जाती है। जो गुजारा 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 करते रहते हैं वो उस चीज से कभी बाहर ही नहीं निकल पाते हैं, उस चीज से कभी बाहर ही नहीं आ पाते हैं। उनको स्ट्रॉन्ग वाई नहीं पता होता है। They don't know the strong why. क्या जिंदगी को ऐसे गुजारना चाहते हैं? नो, उठिए, अपनी जिंदगी को चेंज कीजिए। कैसे करना है सबको पता है, क्यों करना है ये बहुत कम लोगों को पता है। कैसे करना है तो सबको पता है कि हाँ ये काम इसको ऐसे करना है, ऐसे करना है, लेकिन क्यों करना है ये बहुत कम लोगों को पता है। एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। कंपनी, एक कंपनी का जो सीईओ होता है, जो ओनर होता है, उसको पता होता है कि मैं इस कंपनी को, मैंने इस कंपनी को क्यों खड़ा किया है, मैं इस कंपनी को क्यों चला रहा हूं। जो इंजीनियर मैनेजर होता है उनको पता है कि किस काम को कैसे करना है, हाउ, उनको हाउ पता होता है कि किस काम को कैसे करना है। जो वर्कर होते हैं, जो लेबर होते हैं, उनको पता होता है कि क्या करना है। पैकिंग करनी है, ओके ऐसे पैकिंग करनी है। ऑर्डर बनाना है, ओके ऐसे ऑर्डर बनाना है। क्यों? वो वर्कर है वहां पर। जो इंजीनियर मैनेजर होते हैं उनको पता होता है कि कैसे करना होता है, लेकिन जो सीईओ होता है, जो ओनर होता है, जो कंपनी का मालिक होता है, उसको पता है कि मैं ये जो काम है ये क्यों कर रहा हूं। Why, why my dear friend, feature selling. आप किसी फीचर के बारे में बता रहे हो, कोई प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट के फीचर के बारे में उसके बेनिफिट बता रहे हो, ये बता रहे हो, वो बता रहे हो, राइट? तो वो आ गया क्या कि वो क्या है, व्हाट है, बेनिफिट बता रहे हो तो हाउ कि भाई कैसे कर सकते हैं, राइट? तो इन सभी चीजों से निकलकर वाई तक हमको आना है कि भाई साहब वाई, कि आपको ये जो काम है ये क्यों करना है। When we show the plan, sometime people do not connected with our strong why. जब हम लोगों को प्लान दिखाते हैं तो कई बार हम लोगों को अपने साथ में जोड़ नहीं पाते हैं कि भाई साहब वाई, आपको ये जो काम है ये क्यों करना है, ये, ये जो प्लान है ये क्यों दिखाना है, क्यों देखना है आपको, क्यों करना है। हम प्लान के फीचर बता देंगे, हम प्रोडक्ट के फीचर बता देंगे, डेमो दिखा देंगे, सब कुछ कर देंगे। प्लान, सर रॉयल्टी क्लब है, सर लीडरशिप क्लब है, गोल्ड लीडरशिप क्लब है, सर हाउस क्लब है, डायरेक्टर है, चेयरमैन क्लब है, ऐसे पे आउट आता है, ऐसे पे आउट आता है, हम वो सब बता देंगे। वो क्या है, वो फीचर्स हो गए आपके प्रोडक्ट के बारे में। आप आपको नॉलेज है, अच्छा नॉलेज है, आप बेनिफिट्स बता देंगे, आप डोसेज बता देंगे, आप इंग्रेडिएंट्स बता देंगे, वो काम कैसे करता है बता देंगे। लेकिन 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 we failed to show the reason that why they purchase this. लेकिन वो जो रीजन है, वो रीजन हमें नहीं पता चल जाता है कि why they purchase this, कि ये क्यों परचेज करना है। भाई साहब आपको ये क्यों चाहिए, इस प्लान की आपको क्या जरूरत है, वो रीजन जो है वो रीजन दिखाने में हम लोग फेल हो जाते हैं। Why they purchase this, आपको ये प्रोडक्ट क्यों चाहिए, वाई। तो इस चीज को दोस्तों हमने बाहर निकाल कर आना है और रिजल्ट जो है वो हमको यहाँ पर मिलेगा ही मिलेगा। Inspire them to take the decision, उनको इंस्पायर करना है डिसीजन लेने के लिए। वाई, आपको ये क्यों लेना है, क्यों करना है। If you have strong why then customer can decision immediately, वो डिसाइड कर लेगा। अगर आपने उसको एक स्ट्रॉन्ग वाई बता दिया कि भाई साहब आपको इसलिए इस प्रोडक्ट की जरूरत है, इसलिए आपको मेरी जरूरत है, इसलिए आपको Keva kaipo industries की जरूरत है, तो वो इमीडिएटली एक्शन लेगा। वहां पर इमीडिएटली जो एक्शन है वो लेगा। एक एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे कि मैं हर बार जो है वो बताता हूं, हमारा जो अंदर का ब्रेन है उसको लिम्बिक ब्रेन बोलते हैं। जो अंदर का ब्रेन है वो क्या करता है, वो बेसिकली आपके बिहेवियर को कंट्रोल करता है। जो बाहर का ब्रेन होता है, ज्यादातर हम लोग बाहर की तरफ से सोचते हैं, अंदर तक तो हम चीजें जाने ही नहीं देते हैं। हम कोई प्लान दिखाता है, कोई प्रोडक्ट दिखाता है, हम बोलते हैं कि सर इतने का प्रोडक्ट है, ऐसा प्रोडक्ट है, तो सामने वाला क्या करता है, वो कैलकुलेट करना शुरू कर देता है। अच्छा ओके, नौ सौ उनचास रुपए के ड्रॉप्स हैं, ओके, तो अगर इतना करूंगा तो ऐसा होगा, मेरे को ये बेनिफिट मिलेगा, अगर ये असर इसने ना किया तो ये हो जाएगा, अच्छा तो ऐसे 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 करके, तो वो बाहर से कैलकुलेट कर लेता है। वो वहां से वो आपको डिसीजन सुना देता है कि सर नहीं, सर देख लेंगे, सर कर लेंगे, या ज्वाइन कर लेगा, काम नहीं करेगा। तो वो बाहर के ब्रेन से ज्यादातर जो लोग हैं वो सोचकर डिसीजन बता देते हैं, क्योंकि हम उसके अंदर तक नहीं घुस पाते हैं। जो सोचने का, कैलकुलेशन करने का, जो सोचने का, जो एनालाइज करने का, जो लैंग्वेज समझने का जो काम है, वो बाहर का जो ब्रेन है, जिसको कि नियोकॉर्टेक्स है वो बोलते हैं, वो करता है।
जो अंदर अंदर का दिमाग है, लिम्बिक ब्रेन जो है, उसको भाषा वगैरह समझ में नहीं आती है। जो लिम्बिक ब्रेन है उसको भाषा वगैरह समझ में नहीं आती है। वो क्या करता है कि वो बिहेवियर को कंट्रोल करता है। जो डिसीज़न लेना होता है वो अंदर का जो ब्रेन है वो डिसीज़न लेता है। अगर पैसा इन्वेस्ट करना है तो अंदर का जो ब्रेन है वो पैसा, वो डिसीज़न लेने का काम करेगा। वो कौन काम करेगा? वो लिम्बिक ब्रेन। जब उसको पता, आपने उसको बता दिया कि भाई साहब स्ट्रॉन्ग वाई ये क्यों करना है, उसको पता चल गया तो अंदर वाला ब्रेन बोलेगा ठीक है भाई अब तो करना ही करना है, ठीक है भाई अब तो ये हम काम जो है वो ये हम करेंगे ही करेंगे, हंड्रेड परसेंट इस काम को करेंगे। दोस्तों वहाँ पर वो बिहेवियर जो है वो आपका वो लिम्बिक ब्रेन जो है वो आपका बिहेवियर चेंज करेगा सामने वाले का, और उसको डिसीज़न लेने की जो ताकत है वो उसको वहाँ पर चेंज करना शुरू कर देगा। Right? If someone talk about why, अगर कोई वाई के बारे में बात करता है तो वो क्या करता है कि वो लिम्बिक ब्रेन को एक्टिवेट कर देता है, जो कि डिसीज़न लेने में हमारी मदद करते हैं। Right right? तो दोस्तों आशा है कि जो सेशन है वो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा और बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा। लेकिन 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 जाने से पहले जाने से पहले एक चीज मैं कहना चाहूँगा, कल के मॉर्निंग के वेबिनार में एफर्ट्स जो है वो सभी करेंगे, सभी लोग जो है वो एफर्ट्स करेंगे और एक नए पर्सन को कल कॉल कर कर लेकर आएँगे। कल कॉल कर, कल जब हम बात करेंगे, कल सुबह जब हम अटेंडेंस लेंगे, अटेंडेंस लेने के बाद हम ये सवाल पूछेंगे कि जिनको आप लेकर आए हैं उनका नाम क्या है, उनका नाम आप लिखेंगे। यस my dear friend, कल साढ़े तीन सौ लोग हैं तो कल साढ़े तीन सौ के साढ़े तीन सौ लोग जो है वो एफर्ट करेंगे। आज साठ सत्तर लोगों ने एफर्ट किया है, साठ सत्तर लोग एक एक लोगों को लेकर आए हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो साढ़े तीन सौ से ज्यादा लोग जो आज आए थे, सभी के सभी लोग जो है वो एफर्ट करें और कल एक आदमी को लेकर आइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसका नाम आप यहाँ पर बताएँगे कि मैं इस पर्सन को सर आज इस मॉर्निंग के वेबिनार में मैं इसको लेकर आया था। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिए, ज़िम्मेदारी समझिए। नहीं आया है उसको आठ बजे तक उसको बोलिए कि सर आए क्यों नहीं है, सर आए क्यों नहीं है, सर नाम बताइए, सर नाम बताइए, सर नाम बताइए, सर वहाँ पर दिख रहा है, सर वहाँ पर दिख रहा है, आप आए नहीं है। उसको पूछिए, उसको पूछिए कि क्या कहाँ पर है, क्यों नहीं आए हैं, रीजन। जब आप दस सवाल करेंगे सामने वाला भागा दौड़ा चला आएगा, लेकिन लेकर ज़रूर आना है, राइट। तो दोस्तों इसी प्रॉमिस के साथ में हम आज का जो सेशन है इसको समाप्त कर रहे हैं। कल का सेशन हम और ज़बरदस्त तरीके से इसको करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप लोगों का जो साथ है वो ज़रूर रहना चाहिए, क्योंकि ये दोनों तरफ़ से चलेगा, आपकी तरफ़ से भी हमारी तरफ़ से भी, तभी ये जो सेशन है ये और बढ़िया हम इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों कल सुबह एक नए पर्सन के साथ में हम लोग आपके साथ में फिर से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.